जैन धर्म की भव्वे कथा और मजबूत नीव लगभग एक हजार वर्षपूर्व के संखर्ष का परणाव समय की धारा को जैन मानिता ने काल चक्र कहा जिसके अलग-अलग भागों को आरा देते हैं हर युग के, हर काल के अपने अलग नियम है, अलग विधान है अब तुम्हें अपनी च्छाओं को फोन करने के लिए सिर्फ प्रार्थना ही नहीं, श्रम भी करना होगा लोग कह रहे हैं, तीर थंकर महावीर आये, तीनों काल को जानने वाले सरवग्य ज्यानी जरा मैं भी देखूं, ऐसा कौन ब्रह्मा उतर आया है, जो लोगों को अपने इंद्रजाल में फसा रहा है तुम से बड़ा चैत्यवासी मैने ने देखा, चैत्यवासी असल में कर्मों से जाहते, बिलकुल गी विपरील थे वरतमान में जीना और वरतमान भोगना ही जीवन का सही पर्या है शास्त्रों में लोग और माया चोड़ने वाले को साधू कहा गया है, ना कि अनुष्ठान और लाब के लालच में परवचन करने वाले को दिक्षा का अपमान कर रहे हो, अपमान तो आप कर रहे हैं, इस पवित्तर जान धार्म का सत्य धार्म को ग्रहन करो, उसी में तुम्हारा कल्याण है जहां जहां चैतवास का बुल बाला है, वहां अधर्म इस कदर बढ़ गया है, कि किसी सच्चे साध्यों को नगर में घुसने की अनुमती नहीं है मुठी भर मुर्खों की ये मजाल, कि मेरे ही राज्य में आकर, मेरे आदेश के विरुद्ध प्रवेश कर गए शास्त्र कहते है कि धर्म पर संकट, अर्थात, राज्य का पतन, इस वाद विवाद में पढ़ने से अच्छा है कि उन गुप्त चरों को यहां बुला कर शास्त्रात्र किया जाए, यहां सब के सामने उनके ग्यान का मंधन भी हो जाएगा और दूद का दूद और पानी का पा जो शन को पहचाने वो पंडे, जो कन को पहचाने वो पक्षी, जो मन को पहचाने वो व्यापारी किन्तू, जो एक शन की कीमत को पहचाने, वो साधक होता है, सच्चा साधक वास्त्र में सब कुछ खोकर ही स्वेम को पाया जा सकता है कर दो